उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में एक सड़क किनारे बनी झोपड़ी में मोरंग लदा डंपर जा घुसा। झोपड़ी में सो रहे दंपत्ति और उनके दो बच्चों को रौंद दिया। मौके पर ही चारों की मौत हो गई। बता दें, बाराबंकी के जैतपुर के रहने वाले उमेश टाइल्स का काम करते थे। वो अयोध्या हाईवे किनारे झोपड़ी डालकर पत्नी नीलम और बच्चों के साथ रहते थे। दरअसल बीती रात पूरा परिवार झोपड़ी में सो रहा था। इसी दौरान रात करीब एक बजे डंपर बेकाबू होकर झोपड़ी में जा घुसा और हादसे में उमेश, नीलम, गोलू और सनी की मौत हो गई। परिवार में केवल एक लोग बचा है। मौके पर ही पुलिस को सूचना मिलते ही शवों को निकालकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। डंपर चालक को गिरफ्तार कर लिया गया। पत्नी नीलम आठ माह की गर्भवती थी। दंपति की एक सात साल की बेटी बाल बाल बच गई है। इस हादसे को लेकर भतीजे धर्म सिंह ने एफ I R दर्ज कराई है।